Hello, what's up guys? My name is Binod Bahadur Thapa and today in this video we will see how to fetch API data in your React application. जी हाँ गाइस, तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा ऑसम होने वाला है क्योंकि फाइनली आज वो घड़ी आ गई है जहां हम हमारे ये जो पिकाचू है उसको पकड़ने वाले हैं। समझ रहे हो? I am super excited, hope आप बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होंगे। सो गाइस, आप रेडियो पिकाचू को पकड़ने के लिए लेट्स डू इट, है ना? ऑल राइट, यहाँ पे हम चलते हैं। तो ये कल का कोड था जिस पे हम काम कर रहे थे, उसी पे ही हम काम करेंगे, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ, ये जो भी कोड आपने लिखा है, simple, here you need to come and simply use effect, useEffect, ठीक है। इस तरीके से ये आपका कॉल बैक फंक्शन होगा एंड यहाँ पे आपका एक एरे डिपेंडेंसी होगा। अब ये जो भी कोड था इसको आप यहाँ से हटाइए, इस पर्टिकुलर जो आपका कोड है उसके अंदर रख दीजिए एंड यार दिस इज इट। अब ये जो पर्टिकुलर पार्ट है इसको आप यहाँ पे रहने दीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। कंट्रोल एस सेव कर रहा हूँ, यहाँ पे मैं आता हूँ एंड एक बार मैं यहाँ पे लेके चलता हूँ, आपको दिखाता हूँ। तो देखो मुझे सारे के सारे डेटा मुझे मिल चुके हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड द ब्यूटी इज, यहाँ पे जो रिक्वेस्ट कल ना जाने तीन हज़ार चार हज़ार पहुँच गया था, बट अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, सिर्फ तीन ही रिक्वेस्ट हो रहा है एंड वो तीन रिक्वेस्ट भी ये थे। यहाँ पे आप बहुत क्लियरली देख सकते हो, तीनों के तीनों रिक्वेस्ट आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। मतलब दिस इज़ द एक्चुअल तरीका जिसके थ्रू आप React में जो भी आपका ये एपीआई का डेटा उसको आप गेट कर सकते हो। देखो एंड क्यों यहाँ पे वो री रेंडर नहीं हुआ पता है? एंड मुझे लगता है आप ऑलरेडी समझ चुके हो कि क्यों यहाँ पे री रेंडर नहीं हुआ, क्योंकि फर्स्ट टाइम देखो, फर्स्ट टाइम useEffect आपका चलता है नो मैटर व्हाट, उसने इसको कॉल किया, ठीक था, देन डेटा उसको मिला एंड उसने इसको अपडेट कर दिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर से होना वही था कि ये जो आपका अपडेटेड फंक्शन है, जैसे ही इस पर आप कुछ भी डेटा पास करते हो तो मेरा जो स्टेट वेरिएबल है, जो मेरा करंट स्टेट वेरिएबल है, उसकी वैल्यू चेंज हो गई। तो जब ये चेंज हुआ तो वापस से ये कंपोनेंट री रेंडर हो गया। जब ये री रेंडर हुआ, कल के टाइम में तो मैंने डायरेक्टली बाहर लिख दिया था इसको, वापस से चल गया, but this time we have this power, we have this awesome array dependency. Now ये जो एरे डिपेंडेंसी है, इट विल मेक श्योर कि ये सिर्फ और सिर्फ आपका एक ही बार चलेगा। कितनी बार? सिर्फ एक बार। एंड नेक्स्ट टाइम भले ही अब ये इसको अपडेट करे ना करे, इसको कुछ लेना देना नहीं है useEffect hook को, खत्म। fetch API बस अब आपका एक ही बार चलेगा एकदम स्टार्टिंग में, उसके बाद ये नहीं चलने वाला। तो डेट्स वाई मुझे वो डेटा यहाँ पे बहुत ईजीली आ गया एंड कोई मेरा यहाँ पे री रेंडर वो इन्फिनिट लूप पे कुछ नहीं भी नहीं हुआ। सिंपल इसका रीजन था, जस्ट एक useEffect hook आपको यूज करना है and this is how useEffect hook help us to handle side effects in our React application. यही है आपका साइड इफेक्ट्स, सिंपल, जो एक एक्सटर्नल सोर्स ऑफ डेटा के साथ डील कर रहा है एंड उसमें हमारी हेल्प कर रहा है।
जानबूझ के मैंने कल का वीडियो बनाया ताकि आपको ये पता चले कि प्रॉब्लम क्या था, यूज़ इफेक्ट उसको कैसे सॉल्व कर रहा है। चलो ठीक है, ये तो मेरा काम हो गया, आपको पता चल गया कैसे डील करना था। लेकिन what about our Pokemon Pikachu को कैसे पकड़े हम, ठीक है। तो उसके लिए guys obviously we need Pokemon वाला एपीआई। तो मैं यहाँ पे चलता हूँ, आप लोगों के लिए वो जो पोकेमॉन का एपीआई है उसको मैं गेट कर रहा हूँ एंड ये मैंने पारी मेरा डेटा यहाँ पे मैं चल के अब इसको पेस्ट कर देता हूँ। तो ये जो आपको दिख रहा है, so this is what your actual data is, जहाँ पे हमें अब एरे ऑफ एन ऑब्जेक्ट नहीं मिल रहा है, we are getting an object with multiple properties, ठीक है। तो इसका मतलब ये होगा कि मैं यहाँ पे चलूँगा, ये जो पर्टिकुलर यूआरएल के बदले मैं मेरा ये वाला यूआरएल रख दूंगा। तो आप यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। लेट्स से कॉन्स्ट, बहुत सभी लोग इस तरीके से भी करते हैं, है ना, इस तरीके से पेस्ट कर देते हैं ताकि वो वहाँ पे अटपटा ना लगे। सिंपल एपीआई आप ये भी कर सकते हो। कितना नीट एंड क्लीन हो गया ना ये, है ना, इस तरीके से एपीआई। मैं यहाँ पे एक बार रिफ्रेश करूँगा तो मुझे डेटा नहीं मिलने वाला है यहाँ पे, एंड क्यों नहीं मिलने वाला मैं बताता हूँ आपको। API data dot map is not a function, ठीक है। तो गाइस अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे, तो वो जो एरर है उसको सॉल्व करने से पहले इसको मैं थोड़ा सा और बेटर बनाना चाहूँगा। क्यों ना मैं एक फंक्शन कॉल करूँ, fetch Pokémon, है ना, fetch Pokémon लिख देता हूँ। सिंपल एक फंक्शन है ये, एंड इसको मैं हटाता हूँ यहाँ पे एंड बाहर जाके कहीं तो भी const fetch Pokemon. So guys simply यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो अब और भी ईजी हो गया ना, लाइक useEffect में मैं फंक्शन को कॉल कर रहा हूँ, यहाँ पे मेरा वो डेटा है एंड सिंपल इतना, ठीक है। अब वापस यहाँ पे मैं चलता हूँ, एक बार रिफ्रेश करता हूँ तो, तो अब आप मुझे बताइए कि क्या प्रॉब्लम हो सकता है यहाँ पे, बताओ क्या प्रॉब्लम हो सकता है। प्रॉब्लम यहाँ पे ये हो रहा है कि एपीआई का जो हम, आई I mean mean, जिस एपीआई को अभी हम कॉल कर रहे हैं वो एपीआई में एरे है ही नहीं, वो बस एक ऑब्जेक्ट है, वो भी सिर्फ पिकाचू का। हमें सिर्फ और सिर्फ पिकाचू मिल रहा है यहाँ पे। इसको मैं हटाता हूँ एंड एंटर हिट करूँगा, तब मुझे बहुत सारे डेटा मिलने वाले, स्क्वाटल, चालीजार्ड, है ना। जैसे सपोज आई I mean mean, uh, मैं बैक लेके चलता हूँ, देखो इतने सारे, ठीक है। Let's go with Squirtle, Squirtle हम पता नहीं वो पानी वाला याद है अपना। इस तरीके से अगर मैं करता हूँ तो मुझे पूरा का पूरा डेटा मिलेगा सिर्फ और सिर्फ स्क्वाटल का, जो कि एक ऑब्जेक्ट है, ना कि एक एरे है। तो अब मुझे इसको हटाना है एंड फिलहाल मैं यहाँ पे एक नल पुट कर देता हूँ। एंड अब हम लूप नहीं चला सकते गाइस, हम लूप नहीं चला सकते क्योंकि डेटा सिर्फ एक ही है। मुझे यहाँ पे डायरेक्टली पता क्या करना होगा, not over here, over here, कुछ इस तरीके से, ठीक है। इसको मैं क्लोज कर रहा हूँ, यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर पार्ट है एल आई उसको मैं क्लोज कर रहा हूँ and here we have this particular U L, उसको भी मैं क्लोज कर रहा हूँ। एंड साथ ही साथ लास्ट में बचा we have one section, उसको भी मैं कर देता हूँ क्लोज्ड, मेरा ये काम हो गया, ठीक है। इतना अगर मैं करता हूँ तो अब एटलीस्ट मुझे यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। एंड सी, ये देखो, ये तो मेरा सी एस एस है जो मैं ऑलरेडी कर चुका हूँ, सी एस एस का कोड मैं आपको शेयर कर दूंगा, बट इतना तो अभी आपको पता चल गया कि फिलहाल अभी हम सिर्फ एक डेटा के साथ खेल रहे हैं एंड आने वाले दो तीन वीडियो में हम सिर्फ उसी के साथ खेलेंगे। हमारा जो मेगा प्रोजेक्ट होगा पोकेमॉन वाला, तब हम एक्चुअल में पूरा का पूरा जो एपीआई है ना एरे वाला वो गेट करेंगे। फिलहाल अभी हमें इसके साथ डील करना है। अब देखो ये तो मेरा काम हो गया है। अब ये जो एपीआई डेटा है इस पर मुझे डेटा मिल रहा है। एक काम करता हूँ, यहाँ पे बाहर चलता हूँ, कंसोल डॉट लॉग एंड ये एपीआई डेटा मैं पुट कर देता हूँ। अब एक चीज़ नोटिस करना, मैं जब रिफ्रेश करूँगा तो for the very first time I am getting this null value. मैं सोच रहा था इसको भी मैं एक अलग वीडियो में बनाऊं, बट मैंने सोचा छोड़ो रहने दो, आप लोगों को लगेगा अभी कितना लंबा खींच रहा है, बट रियलिटी में मैं हर एक वीडियो को सेपरेट इसलिए बनाता हूँ ताकि आपका फोकस उस पर्टिकुलर जगह पे जाए, क्योंकि आप में से बहुत जन हो शायद जो दो मिनट तीन मिनट चार मिनट देख के कल्टी दे देते हो, जो कि सही नहीं है। तो आप देख सकते हो इतने सारे डेटा मुझे मिल रहा है। लेट से मुझे अब इसकी हाइट चाहिए, ऑब्जेक्ट है, ये एक प्रॉपर्टी है, तो कैसे गेट कर सकता हूँ मैं प्रॉपर्टी को बताओ, है ना। लेट्स इमेजिन एल आई के अंदर मैं गया, यहाँ पे एक एच वन ले लेता हूँ and we have this particular part. हमारा ये जो ए पी आई डेटा है डॉट नेम अगर मैं कर दूंगा एंड नेम, या see we have a data over there, but वो बैक साइड में है एंड नेम पिकाचू है इसका फिलहाल। एक, एक सेकेंड, इसका थोड़ी नेम पिकाचू है, या दिस इज इट. मैं यही आपको बताने वाला था, can not read properties of null, ये प्रॉब्लम आता है। मैं बताता हूँ क्यों ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है, क्योंकि for the very first time जब आप डेटा को गेट कर रहे हो यहाँ पे, वो आपको नल देगा। ये वीडियो सच में बहुत इंपॉर्टेंट है एंड खासकर ये पॉइंट, जब भी आप एपीआई के डेटा को कॉल करोगे for the very first time, होता ये है, हुआ ये कि जब आप फर्स्ट टाइम इस कंपोनेंट को कॉल करते हो या ये रेंडर होता है, तब useEffect hook चला, उसने फंक्शन को कॉल किया, ठीक है, फंक्शन में हम एपीआई कॉल करें, ऑब्वियसली एपीआई का डेटा ऐसा तो है नहीं कि फट से हमें मिल जाएगा, थोड़ा समय लगता है, लेकिन ये जो कंसोल डॉट लॉग है वो तो पहले ही चल चुका है एंड हमारा ये जो एपीआई का डेटा है फर्स्ट टाइम क्या है, उसकी वैल्यू तो नल है ना। For the very first time जब हमारा कंपोनेंट रेंडर होता है हमें एपीआई का डेटा नल मिलता है एंड वंस जब ये जो fetch API है या जो फेच मेथड है, जब इस एपीआई का डेटा को गेट करके जब यहाँ पे हम उसको अपडेट करते तब जाके आपका एपीआई का डेटा में वो वैल्यू ऐड होती है। तो for the very first time जब कंपोनेंट माउंट हो रहा है या रेंडर हो रहा है तब एपीआई का डेटा नल ही रहेगा। कुछ मिली सेकेंड्स के बाद जो हमें पता भी नहीं चलता ये जो वैल्यू है अपडेट हो चुका होता है, जो इसको अपडेट कर देता है, फिर हम उस डेटा को गेट कर सकते हैं। But first time value always null रहता है। अब हम इसको डील कैसे करेंगे, बहुत ईजी है। हम क्या बोलेंगे, मेरा ये जो रिटर्न फंक्शन है, याद है हमने ये डील किया हुआ है, if Pokémon की ये जो वैल्यू है पोकेमॉन ही है ना यहाँ पे, sorry it's not a Pokemon, it's a API data. अगर एपीआई डेटा बराबर है तो ही ये डेटा मुझे दिखाओ। सिंपल है ना, कितना इजी फंडा सिंपल है कि जब एपीआई का डेटा मिल जाए तब इसको रन करना, बात ही खत्म ना। अब देखो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा यहाँ पे हमें। इसको मैं एक बार रिफ्रेश कर देता हूँ, तब कोई प्रॉब्लम नहीं। जस्ट प्रॉब्लम ये है यहाँ पे कि मुझे वो उसके पीछे चला जा रहा है data. Section U L Pokemon and या see we have a Pikachu data over here. मैंने तो पिकाचू कभी खुद से लिखा भी नहीं था, बट मुझे पिकाचू मिल गया ओवर here, ठीक है। एंड, uh, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ क्यों ऐसा हो रहा है, क्योंकि अब मुझे यहाँ पे इमेज लगेगा फिगर टैग के अंदर, ठीक है। तो, uh, मैंने फिलहाल तो पोकेमॉन लिखा हुआ है, बट मैं एपीआई कर देता हूँ, API data and boom guys, see कैसा लगा आपको, है ना, कितना ज़्यादा औसम है। देखिए पिकाचू, ये देखिए, है ना, ये देखिए, ये डेट, ये मुझे देखो यहाँ पे मुझे इमेज आ गया। एंड कैसे आया ये मैं आपको बताता हूँ, ध्यान से देखना। स्प्राइट्स या जो भी आप इसको प्रोनाउंस करो, अदर एंड then dream, इस तरीके से। तो यहाँ पे अगर आप आओगे, है ना, तो आइए आइए आइए, एक काम करो यार <laughs> आप इसको कॉपी कीजिए, इस पर्टिकुलर कोड वर्ड को paste. Here we have sprites and यहाँ पे ये सारे के सारे इमेजेस जो आपको दिख रहा है, ये सारे के सारे इमेजेस देखो, ये फिलहाल तो मैंने ऊपर स्क्वाटल किया हुआ है इसलिए मुझे स्क्वाटल का मिल रहा है। तो इस तरीके से आपको मिल रहा है वो। तो मैंने देखा कि हमें कहाँ मिलता है, मैंने क्या लिखा हुआ है, other and then dream world. उसके अंदर भी अगर हम जाते हैं अदर में, and we have this dream world and ये वाला डेटा, तो इस पर अगर मैं क्लिक करता हूँ तो स्क्वाटल स्क्वाटल आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे मिल रहा है, ठीक है। ये है इसका एक्चुअल तरीका। तो अगर मैंने वहाँ पे पिकाचू के बदले, आ, ये कौन डेटा है हमारा, स्क्वाटल है, राइट। तो आ, मैं वापस बैक करूँगा एक बार। अगर मैंने यहाँ पे, तो चलो फिलहाल पिकाचू मुझे मिल गया। अब अगर मैं यहाँ पे पिकाचू के बदले स्क्वाटल कर देता हूँ तब मुझे मिलेगा, देखना कौन, we have by Squirtle and नाम भी अपडेट हो गया। देखो मैंने तो खाली एपीआई चेंज किया था, बट एपीआई ने अपने आप अपना काम किया, स्क्वाटल, एंड मुझे वो डेटा मिल गया। ये है ना कितना ज़्यादा ऑसम। तो या गाइस दिस इज इट, आज इस वीडियो के लिए इतना ही। एंड आई होप अब आपको पता चला होगा कि कैसे in React application useEffect hook कैसे आपका साइड इफेक्ट्स को डील करने में काम आता है एंड कैसे हमें इस कोड को लिखना था। रही बात यहाँ पे ये वाला जो पर्टिकुलर कोड है, इसको आप एक और तरीके से हैंडल कर सकते थे। इफ जब तक ये पोकेमॉन, फिर से मैं पोकेमॉन लिख रहा हूँ, and let's do one thing guys, ये जो एपीआई का डेटा जो है इसको मैं चेंज करना चाहूँगा, है ना, इनटू पोकेमॉन, ठीक है। मैं पोकेमॉन कर रहा हूँ एंड यहाँ पे मैं सेट पोकेमॉन कर देता हूँ एंड ये जो पार्ट है set Pokemon, and I think now there will be no more warning. अगर जब तक पोकेमॉन ट्रू नहीं है या जब तक पोकेमॉन मुझे नहीं मिलता है, we will return a div With H one value जहाँ पे हम लिख देंगे इस तरीके से लोडिंग, ठीक है, इस तरीके से वो लोडिंग हो रहा होगा एंड ये मेरा डील हो गया। इधर you can go with this तरीका, फिलहाल इसको मैं हटा देता हूँ, है ना, एंड मैं यहाँ पे चलता हूँ एंड इसको भी मैं अब हटा देता हूँ इस तरीके से, ठीक है। तो ये दो तरीके थे, इधर आप डायरेक्टली ये बोलो या तो आप डायरेक्टली बोल दो कि अगर पोकेमॉन नहीं है तो लोडिंग दिखा दो। यहाँ पे देखो अगर मैं रिफ्रेश करूँगा तो कंसोल पे, सॉरी यहाँ पे कुछ तो भी प्रॉब्लम हो रहा है, Pokemon, we have a Pokemon, Pokemon, और सॉरी या here we have API data still, ठीक है, क्योंकि देखो सब सेट हो गया, देखो कोई प्रॉब्लम नहीं, फिर भी मुझे मेरा डेटा आ रहा है। तो ये था ना कितना ज़्यादा ऑसम, बट कल की वीडियो में मैं आपको एक्चुअल में बताऊंगा कि कैसे आप loading state and then error state को हैंडल कर सकते हो बहुत gracefully in our React application using useEffect hook, ठीक है। तो वो कैसे करना है, कैसे लोडिंग स्टेट को हैंडल करे, कैसे एरर्स को हैंडल करे, क्योंकि ये कहीं ना कहीं थोड़ा सा लाइक समझ रहे हो, हालांकि सही है बट स्टिल क्यों ना इसको भी हम एक स्टेट वेरिएबल में कन्वर्ट करके देखें, मज़ा आएगा, है ना। तो आई होप गाइस वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। ये यूआरएल बहुत औसम है, बिल्कुल फ्री है, आप इसका यूज़ कर सकते हो। एंड थैंक्स जिन्होंने भी ये यूआरएल बनाया, मैं उनका गाइस नीचे आपको शेयर कर दूंगा, प्लीज़ आप सपोर्ट चाहते हो तो उनको ज़रूर कीजिएगा। बट जो भी हो ये आपको मिल गया है, but let's go with our Pikachu. So guys इस स्क्वार्टल के बदले हम पिकाचू के साथ चलते हैं, क्योंकि एस का सबसे पहला पोकेमॉन ही पिकाचू उसने पकड़ा था एंड हम भी पिकाचू पकड़ेंगे, है ना। ऑलराइट गाइस, तो या दिस इज इट. आज इस वीडियो के लिए इतना ही। होप वीडियो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा, बहुत कुछ सीखने मिला होगा, खासकर ये नल वाला क्यों आपको फर्स्ट टाइम नल मिलता वो भी आपको पता चल गया होगा। तो एवरी डे हम नया सीख रहे, एवरी डे हम कुछ यूनिक सीख रहे हैं, यूनिक प्रॉपर्टी देख रहे, तो ये है ना इतना ज़्यादा औसम। तो गाइस मानते हो कि नहीं वर्ल्ड बेस्ट React कोर्स, तो प्लीज़ दोस्तों के साथ भर भर के शेयर कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। Next target is one million subscriber. Video पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, एक बटन ही तो प्रेस करना आपको, बस हमें एक मोटिवेशन मिलती है उससे कि हाँ हमें करना है, समझ रहे हो। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा एंड मिलता हूँ कल के वीडियो में। So till then guys, thank you so much, take care.